नमस्कार, आज हम 27 अगस्त 2020 के Current Affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आज का फर्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने एनआरआई एकीकृत पोर्टल लॉन्च किया है? मतलब इनमें से आप बताइए कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल लॉन्च किया है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, जिन्होंने लॉन्च किया है एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल। ये जो यूनिफाइड पोर्टल जो है वह इसलिए लॉन्च किया गया है क्योंकि वर्ल्ड में वर्ल्ड के जितने भी माइग्रेंट वर्कर्स हैं जो अभी कोरोना की वजह से अपने स्टेट में लौट कर आए हैं, उनका सारा डेटाबेस जो है वह तैयार किया जाएगा इस पोर्टल पर, ताकि इमरजेंसी के टाइम पर उन्हें असिस्टेंट प्रोवाइड किया जा सके। ये जो पोर्टल है वह हेल्प करेगा इन्वेस्टमेंट में स्टेट की, और इसी के साथ जो लोग भी बाहर जाना चाहते हैं अब्रॉड, उनको अपॉर्चुनिटी भी प्रोवाइड की जाएगी। कुछ रिवीजन करते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। Terracotta products from Gorakhpur got GI tag. जो टेराकोटा प्रोडक्ट्स है गोरखपुर का, उसे जीआई टैग मिला। अगला पॉइंट है आईआईटी कानपुर ने आईआईटी कानपुर ने डेवलप किया एक indigenous seed ball names बीज। बीज की फुल फॉर्म है bio compost enriched eco friendly globule. ये रिवीजन है, ठीक है, तो हम इसे क्विक करेंगे जल्दी जल्दी, ठीक है, कोई डिटेल नहीं करेंगे इसके बारे में। अगला पॉइंट है यूपी गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है बाल श्रमिक विद्या योजना फॉर चाइल्ड लेबर्स। अगला पॉइंट है यूपी गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ, ठीक है। अगला पॉइंट है Rihand super thermal power station जो है वह उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कौन सा बैंक कृषि ऋण के लिए उपग्रह का उपयोग करेगा? मतलब इनमें से कौन सा ऐसा बैंक है जो कि सैटेलाइट को यूज़ करेगा ताकि फार्म क्रेडिट को एक्सेस किया जा सके। इसका सही आंसर है option A, ICICI bank. ICICI bank जो है वह फार्मर्स के क्रेडिट वर्दीनेस को एक्सेस करने के लिए सैटेलाइट डेटा का यूज़ करेगा। यह इस तरह का पहला बैंक है जो इस तरह की टेक्निक को अपना रहा है, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, जितने भी फार्मर्स के जो पैरामीटर्स है उनको यह एक्सेस करेगा, जैसे लैंड, इरिगेशन, क्रॉप पैटर्न, ठीक है, इन सबसे डेटा निकालेगा और जिससे मदद मिलेगी बैंक को उन्हें लैंडिंग डिसीजन लेने में फार्मर्स के लिए। आईसीआईसीआई बैंक जो है वो ऑलरेडी कंडक्ट कर रहा है पायलट स्टडी 500 विलेजेस महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात की। कुछ रिवीजन कर लेते हैं, बैंक से ही रिलेटेड है कि जो एयरटेल पेमेंट बैंक है उसने लॉन्च किया था सुरक्षा सैलरी अकाउंट, जो कि micro small and medium enterprises के लिए था यह अकाउंट। अगला क्वेश्चन है हाल ही में किस जीआई टैग उत्पाद को बढ़ावा देने के लिए ई नीलामी पोर्टल लॉन्च किया गया है? मतलब इनमें से कौन सा ऐसा जीआई टैग है, ठीक है, जिसे लॉन्च जिसके लिए ई नीलामी पोर्टल लॉन्च किया गया है। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी है, कश्मीर सैफरॉन।
और ये सारे ही जीआई टैग हैं, एक बार इनके नाम आप देख लीजिए। श्री विल्ली पुट्टर पालकोवा जो कि तमिलनाडु का है, इसे जीआई टैग मिला है, यह एक मिठाई है। कदलाई मिठाई जो कि तमिलनाडु की है, नाम में ही मिठाई है। अगला है ब्लैक राइस, यह मणिपुर का है। इन सभी को ही जीआई टैग मिले हुए हैं। ठीक है, ट्रेडिंग को जीआई टैग सैफरून, जो कश्मीर सैफरून है, इसकी ट्रेडिंग को प्रमोट करने के लिए, ताकि ये इजीली कोई बाधा के बिना इसको मतलब खरीदा और बेचा जा सके, ठीक है, और बीच में कोई हैसल ना आए, मतलब कोई बाधा ना आए, इसलिए यह पोर्टल लॉन्च किया गया है, ई ऑक्शन पोर्टल, जहाँ पर इजीली हो जाएगी ट्रेडिंग बायर्स और जो खरीदार होगा और सेलर्स होगा उन दोनों के बीच में। अब कश्मीर सैफरॉन के टाइप देख लेते हैं। ये तीन टाइप की होती है कश्मीर सैफ कश्मीर सैफरॉन। एक होता है लक्षा सैफरॉन, एक होता है गुश्शी सैफरॉन, तीसरा होता है मोंगरा सैफरॉन। ईरान जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है सैफरॉन का वर्ल्ड में, जबकि सेकंड नंबर पर जो है वो कश्मीर है, जहाँ पर ग्रो होता है सैफरॉन सबसे ज़्यादा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वारली पेंटिंग समाचारों में है, यह किस राज्य से संबंधित है? मतलब इनमें से किस राज्य से संबंधित है वारली पेंटिंग? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। ठीक है, इंडियन फॉक आर्ट को प्रमोट करने के लिए जो नेशनल फर्टिलाइज़र लिमिटेड, जो कि एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है और यह डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइज़र के अंतर्गत आती है, उन्होंने महाराष्ट्र की जो फेमस वारली पेंटिंग है उसे अपना जो कॉर्पोरेट ऑफिस है जो इनका नोएडा में स्थित है, उसकी जो आउटर वॉल्स है ना, उस पर उन्होंने यह पेंटिंग करवाई है। ठीक है, ताकि जो इंडियन फॉक आर्ट है उसको प्रमोट किया जा सके। अब हम जानते हैं वार्लिस कौन होते हैं। यह जो इंडिजीनियस ट्राइब है, एक्चुअली ये आदिवासी हैं जो कि महाराष्ट्र और गुजरात का जो बॉर्डर है ना, वहाँ के जो वहाँ पर जो कोस्टल एरिया है और जो माउंटेन वाला एरिया है वहाँ पर ये लोग रहते हैं। ये जो स्पीक मतलब ये जो लैंग्वेज बोलते हैं वह अनरिटन है, मतलब कहीं लिखी नहीं हुई है। और ऐसा बोला जाता है कि यह बिलोंग करते हैं, मतलब जो इनकी लैंग्वेज है वह इंडो आर्यन लैंग्वेज से बिलोंग करती है। ये आप देख सकते हैं, ये वारली पेंटिंग ये बनाते हैं। ठीक है, महाराष्ट्र जो है वह इस वारली फॉक पेंटिंग के लिए जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये टेंथ सेंचुरी एडी में इसकी ना मतलब इसको इसकी जो रूट है ना उसको ट्रेस्ट किया गया था। ठीक है, और ये जो पेंटिंग है ना ये भीमबेटका जो रॉक शेल्टर के अंदर जो पेंटिंग ना उससे मिलती जुलती होती है। और जो सीन पोर्ट्रेइंग जिसमें पोर्ट्रे किया जाता है उसमें hunting, fishing and farming, festival, dances, tree, ये सब इसमें पोर्ट्रे किया जाता है। कुछ रिवीजन कर लेते हैं महाराष्ट्र के बारे में। Ropax service from Bharucha Dhaka to Mandwa, यहाँ पर रोपैक्स सर्विस चलाई गई थी भरूचा ढाका से लेकर मांडवा तक। वर्ल्ड का largest convalescent plasma therapy trial project जो है प्लेटिना महाराष्ट्र में ही स्टार्ट किया गया था। अगला पॉइंट है औरंगाबाद एयरपोर्ट का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज रख दिया गया था। अगला पॉइंट है कि भारत एयर फाइबर सर्विस जो है वह महाराष्ट्र में अकोला में स्टार्ट की गई थी।
अगला पॉइंट है, जो फेस्टिवल है इसका नाम है आषाढ़ी एकादशी, यह महाराष्ट्र में मनाया जाता है और महाराष्ट्र में ही इनॉग्रेट किया गया था एक नया डेटा सेंटर जिसका नाम था Yotta N M one data centre. अगला पॉइंट है, महाराष्ट्र ने गूगल के साथ मिलकर जो है वह लर्निंग टूल जो है स्कूल के लिए प्रोवाइड किया कर रहा है, मतलब लर्निंग टूल प्रोवाइड कर रहा है गूगल के साथ मिलकर महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रिन्यू ने स्वच्छ ऊर्जा की पहुंच बढ़ाने के लिए किस संगठन के साथ सहयोग किया है? मतलब इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो है वह रिन्यू पावर ने कोलैबोरेशन किया है ताकि जो क्लीन एनर्जी को एक्सेस और उसको बढ़ाया जा सके। इसका सही आंसर है option A, United Nation Environment Programme के साथ। क्लीन एनर्जी फर्म जिसका नाम है रिन्यू पावर, इसने यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के साथ जो है वह एग्रीमेंट साइन किया है ताकि जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसको एक्सेस करने के लिए, उनको उसको इंक्रीज करने के लिए और एनर्जी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए यह पार्टनरशिप की गई है। जो मेन फोकस है वह यह है कि पेरिस एग्रीमेंट के टाइम पर जब इंडिया ने अडॉप्ट किया था नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, जिसका उद्देश्य यह था कि हम एनर्जी को, एनर्जी की जो एफिशिएंसी है उसको इम्प्रूव करेंगे और रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाएंगे, उसी को पूरा करने का यह एक स्टेप है। अगला क्वेश्चन है, किस बीमा कंपनी ने Shagun gift of a insurance नीति शुरू की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, जो SBI general insurance company है उसने Shagun gift and insurance policy जो है वह लॉन्च की है। यह एक इंश्योरेंस पॉलिसी है, नाम से समझ में आ रहा है, यह गिफ्ट की तरह आप यूज़ कर सकते हो, आप इसे आप किसी को भी मतलब गिफ्ट कर सकते हो, इसमें इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है, अनसर्टेनिटी के तहत, जैसे कि एक्सीडेंटल डेथ और पार्शियल और total disabilities and permanent and temporary disabilities, ठीक है, अगर एक्सीडेंट के टाइम पर कुछ भी प्रॉब्लम आ जाती है तो उसके अगेंस्ट यह इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा। आप इसे गिफ्ट कर सकते हो अपने फ्रेंड को, फैमिली या डोमेस्टिक हेल्पर को, जिसकी एज जो है वो अठारह से पैंसठ साल है, आप उसे यह दे सकते हैं। इसमें मेन बात याद करने वाली यह है कि ये जो ये जो इन्होंने ये जो स्टार्ट किया है गिफ्ट, ठीक है, इसे फाइल्ड किया गया है इरडा के सैंडबॉक्स रेगुलेशन के अंतर्गत, ठीक है। इरडा की फुल फॉर्म है insurance regulatory and development authority of India, ठीक है, उसके सैंडबॉक्स रेगुलेशन के तहत इस प्रोडक्ट को जो है वह फाइल्ड किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ऑड एफ एस जीरो वन समाचारों में है, यह क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यह एक गैलेक्सी है, ठीक है। एक साइंटिस्ट की मतलब ग्लोबल टीम थी, उसने डिस्कवर की है अर्लीस्ट गैलेक्सी, ठीक है, और ये जो गैलेक्सी जो मतलब डिस्कवर की गई है वह इंडिया के एस्ट्रोसेट का यूज़ करके की गई है, ठीक है। अब थोड़ा सा इंडिया के एस्ट्रोसेट के बारे में देख लेते हैं। एस्ट्रोसेट जो है वह इंडिया का फर्स्ट मल्टी वेवलेंथ सैटेलाइट है, ठीक है, जिसके अंतर्गत फाइव यूनिक एक्सरे और अल्ट्रावायलेट एक टेलीस्कोप भी है, ठीक है, जिसके द्वारा डिटेक्ट की गई है इस गैलेक्सी की यूवी लाइट्स को।
ठीक है, और ये जो ग्लोबल टीम थी वह inter university centre for astronomy and astrophysics I U C double A के साइंटिस्ट के द्वारा डिस्कवर की गई है इस अर्लीस्ट गैलेक्सी को। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय ने मानसिक गणना विश्व चैंपियनशिप में भारत के लिए पहला स्वर्ण जीता है? मतलब इनमें से कौन सा ऐसा इंडियन है जिसने अभी भारत के लिए फर्स्ट गोल्ड, मतलब कि जो पहला स्वर्ण जीता है मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड चैंपियनशिप में? इसका सही आंसर है एन बी प्रकाश। हैदराबाद के नीलकंठ भानु प्रकाश, ठीक है, जिन्होंने फर्स्ट एवर गोल्ड मेडल जीता है इंडिया के लिए माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड के मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड कप में, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, और इन्होंने शकुंतला देवी और स्कॉट फ्लैंसवर्थ के रिकॉर्ड को बीट किया है। आइए इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड जिसके मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड कप में जो है भानु प्रकाश के द्वारा गोल्ड जीता गया है, उसके बारे में जानते हैं। जो माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड यह एक इंटरनेशनल इवेंट है जिसके अंदर 60 डिफरेंट बोर्ड गेम कंपटीशन होते हैं, जैसे कि चेस, स्क्रैबल, सेवन वंडर्स, और ये पहली बार हुआ था 1998 में। अगला क्वेश्चन है, अफ्रीका का अंतिम देश कौन सा है जिसे हाल ही में पोलियो से मुक्त घोषित किया गया है? इनमें से कौन सा देश है अफ्रीका का लास्ट देश है जिसे डिक्लेयर कर दिया गया है फ्री फ्रॉम पोलियो, पोलियो। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नाइजीरिया। ये आप लोकेशन देख सकते हैं नाइजीरिया की। यहाँ अफ्रीका ने अपने आप को डिक्लेयर कर दिया है वाइल्ड पोलियो से फ्री। ठीक है, अब ये जो डिसीज है वह अफगानिस्तान और पाकिस्तान में ही रह गई है, बाकी हर जगह से यह मतलब फ्री हो गई है, डिक्लेयर फ्री कर दिया गया है। ठीक है, इसका एक्चुअली कोई क्यूर तो है नहीं है, लेकिन जो इसकी वैक्सीन है वह चिल्ड्रन को उनकी लाइफ से प्रोटेक्ट करती है। नाइजीरिया जो था वह लास्ट अफ्रीकन कंट्री थी, अब यह भी फ्री हो गई है, पोलियो, वाइल्ड पोलियो से फ्री हो गई है। पोलियो एक वायरस होता है जो कि स्प्रेड होता है पर्सन टू पर्सन, ठीक है, और मेनली यह यूजुअली यह कंटेमिनेटेड वाटर की वजह से होता है। इसकी वजह से नर्वस सिस्टम जो है, नर्वस सिस्टम को अटैक किया जाता है, जिसकी वजह से पैरालिसिस हो जाते हैं बच्चे। पोलियो जो है वह अफेक्ट करता है चिल्ड्रंस को जिनकी एज अंडर फाइव होती है, मतलब पाँच साल या पाँच साल के नीचे जो होती है एज। इंडिया जो है वह अपने आप को डिक्लेयर कर चुका है पोलियो फ्री। ठीक है, इंडिया में एक प्रोग्राम चलाया गया था पल्स पोलियो प्रोग्राम, जो कि लॉन्च किया गया था 1995 में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन 600 टेस्ट विकेट लेने वाले इतिहास में पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी जेम्स एंडरसन। ठीक है, ये पहले ऐसे मतलब गेंदबाज बोलेंगे इनको, ठीक है, तेज गेंदबाज जिन्होंने 600 टेस्ट विकेट लेने वाले या इतिहास में पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। अब क्रिकेट के बारे में तो आप सभी को बहुत ही इंटरेस्ट है, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, और ये इंग्लैंड से हैं।
और आप सभी के लिए को जो मैंने कल क्वेश्चन पूछा था उसके मैं आज आपको आंसर्स देती हूँ। पहला क्वेश्चन है, किस दिन को पृथ्वी ओवरशूट दिवस 2020 के रूप में मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 22 अगस्त। अगला क्वेश्चन है, वेस्ट बंगाल ये गलत है क्योंकि असम जो है उसमें लॉन्गेस्ट रोपवे रिवर रोपवे जो है कंट्री का इनॉग्रेट किया गया है। अगला क्वेश्चन ये है, ये भी गलत है क्योंकि टर्की ने भी हाल ही में ब्लैक सी में जो है वह नेचुरल गैस रिजर्व को डिस्कवर्ड किया है। अगला क्वेश्चन भी गलत है क्योंकि कर्नाटका ने माइग्रेंट वर्कर्स के लिए ट्रांजिट होम्स तैयार किए हैं। अगला क्वेश्चन भी गलत है क्योंकि जो अश्वनी भाटिया हैं वह एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किए गए हैं। आप सभी के लिए रिवीजन क्वेश्चन, हाल ही में सरकार ने ओपन एपीआई सर्विस को निम्नलिखित में से किस ऐप पर शुरू किया है? और पहला क्वेश्चन है 26 अगस्त का रिवीजन में, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल ने, ठीक है, क्या national council for transgender person को चेयर करा है? अगला क्वेश्चन है, जो national strategy for financial education है, क्या यह नीति आयोग के द्वारा ये डॉक्यूमेंट रिलीज किया गया national strategy for financial education, याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्या बिहार ने लॉन्च किया निर्माण मजदूर रजिस्ट्रेशन अभियान? अगला क्वेश्चन है कि जो बोंडा स्ट्राइव है जो समाचारों में है, क्या ये असम से रिलेटेड है? आप सभी इसके आंसर ट्रू और फॉल्स में दीजिए। और इसी के साथ आज का Current Affairs यहीं समाप्त होता है। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। और थैंक यू सो मच।